studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों इजराइल के अंदर जो इस समय वॉर चल रहा है, जो कि सेवेंथ ऑफ अक्टूबर से स्टार्ट हुआ था, उसको लेकर यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में, जिसके अंदर 193 मेंबर्स हैं, इसमें पहली बार ये रेजोल्यूशन लाया गया है करंट वॉर को लेकर। लेकिन बड़ी खबर ये आई है, कल जो ये वोटिंग हुआ, जो रेजोल्यूशन आया था, उसमें भारत ने एब्सटेन किया है। बेसिकली रेजोल्यूशन लाया गया था जॉर्डन के द्वारा और इस रेजोल्यूशन में बोला गया कि यहां पर सीज फायर होना चाहिए, मतलब कि जो भी इस समय वॉर चल रही है उसमें विराम लगना चाहिए और ह्यूमैनिटेरियन एक्सेस देना चाहिए। तो ये काफी चौंकाने वाला था कि भारत ने इसको सपोर्ट करने के बजाय इसको एब्सटेन कर दिया। अब आप में से भी कई लोग सोचेंगे सीज फायर होना चाहिए, लेकिन एब्सटेन क्यों किया भारत ने, वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा भारत की तरफ से क्या बोला गया है और ये जो रेजोल्यूशन आया था इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी, बाकी देशों ने क्या किया, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और आपको एक ऐसा बैच चाहिए जिसके अंदर पूरा कंप्लीट प्रिपरेशन हो, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, तो हमारा ये जो तीन लाइव बैच दोस्तों स्टार्ट हुआ है अलग अलग वैलिडिटी के साथ, ये आप अवेल कर सकते हैं। By using the code ANKITLIVE आपको Maximum discount मिल जाएगा और इन सभी के लिंक जो है आपको कमेंट सेक्शन में दिए हैं, वहां पर जाकर आप ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसा मैं आपको कह रहा था, यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली, ध्यान रखिएगा मैं सिक्योरिटी काउंसिल की बात नहीं कर रहा हूं, सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर पंद्रह मेंबर्स होते हैं जिसमें वीटो पावर होता है पांच परमानेंट मेंबर्स के पास। यहां पर जो यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली होती है उसमें पूरी दुनिया होती है, मतलब 193 कंट्रीज आपको देखने को मिलेंगे। तो वहां पर ह्यूमैनिटेरियन ट्रूस लाने के लिए, मतलब सीज फायर लाने के लिए, जो भी इस समय इजराइल हमास के बीच में युद्ध चल रहा है, इसको लेकर रेजोल्यूशन लाया गया था। और इस रेजोल्यूशन में काफी कुछ कहा गया था, वो मैं आपको आगे और वीडियो में बताऊंगा। लेकिन जब इसको लेकर वोटिंग हुआ तो भारत ने एब्सटेन कर दिया, मतलब भारत ने ना तो इसके सपोर्ट में और ना तो इसके अगेंस्ट में वोट किया है। मैं आपको वैसे बता दूं लेटेस्ट अपडेट कि इस समय जो वॉर चल रहा है वो और ज्यादा एस्केलेट होता जा रहा है, क्योंकि इजराइल ऑलमोस्ट आप कह सकते हो ग्राउंड इन्वेजन इस समय करने की तैयारी में है या फिर ऑलमोस्ट उसकी शुरुआत हो गई है। मैं सोच रहा हूं उसको लेकर एक अलग सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। खैर अभी हम जो रेजोल्यूशन की बात कर रहे हैं इसके पह, इसके बारे में पहले देख लेते हैं। देखो यहां पर क्या हुआ है कि टेंथ इमरजेंसी स्पेशल सेशन जो है यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली के द्वारा बुलाया गया ताकि इजराइल वॉर को लेकर जो भी बातचीत है वो हो सके। और ये जो रेजोल्यूशन है वो मैंने आपको बताया कौन लाया, जॉर्डन लेकर आया था। आपको पता ही है इजराइल के जस्ट बगल में पड़ोसी देश अगर आप देखोगे तो वो जॉर्डन देखने को मिलेगा। और बताया जा रहा है कि जॉर्डन एक तरह से मीडिएटर का काम करने की कोशिश कर रहा है। खैर जो भी है, यहां पर जॉर्डन के द्वारा रेजोल्यूशन लाया गया था और इस रेजोल्यूशन को को स्पॉन्सर्ड किया गया था 40 और देशों के द्वारा, जिसमें Bangladesh, Maldives, Pakistan, Russia, South Africa, ये सभी देश देखने को मिलेंगे। और इस रेजोल्यूशन का नाम क्या था? Protection of civilians and upholding legal and humanitarian obligations, ये इस रेजोल्यूशन का नाम था। और इस रेजोल्यूशन को मैं आपको बता दूं कि अडॉप्ट कर लिया गया है। अब देखो, अडॉप्ट करना, रेजोल्यूशन अडॉप्ट करने का मतलब क्या है? क्या इजराइल के साथ जबरदस्ती की जा सकती है? देखो, ऐसा कुछ नहीं है। यूनाइटेड नेशंस एक बॉडी है जिसके अंदर कई सारे कंट्रीज हैं, वो अपने ओपिनियन को रखते हैं। बहुत बार, कई बार ऐसा हुआ है कि रेजोल्यूशन अपनाया गया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि रेजोल्यूशन अपना लिया गया तो वैसा ही होगा। ये तो जस्ट एक सिंबॉलिक जेस्चर आप कह सकते हो। वो तो अल्टीमेटली डिपेंड करता है इजराइल के ऊपर कि क्या वो रेजोल्यूशन को मानेगा कि नहीं। यहां पर मैं आपको बता दूं, रेजोल्यूशन को 120 नेशंस ने सपोर्ट किया है, उनके फेवर में वोट किया है, और 14 कंट्रीज ने उसके अगेंस्ट में वोट किया है। और भारत जैसे कई देश हैं जिन्होंने एब्सटेन किया है, मतलब वोटिंग ही नहीं की है। 45 ऐसे देश हैं। ये आप चार्ट देख सकते हो, यहां पर बहुत से ऐसे देश हैं जिन्होंने सपोर्ट किया है, अफगानिस्तान, अल्जीरिया, इसके अलावा अजरबैजान हो गया, बहरीन, बेल्जियम, बहुत सारे देश यूरोप से लेकर लगभग 120 ऐसे कंट्रीज हैं जिन्होंने कहा कि हाँ, यहां पर ह्यूमैनिटेरियन ट्रूस होना चाहिए। लेकिन यहां पर जो रेड सिंबल में जो आप देख रहे हो वो ये कंट्रीज हैं जिन्होंने इसके अगेंस्ट में वोट किया है, जैसे ऑस्ट्रिया हो गया, इसके अलावा क्रोएशिया हो गया, फिजी हो गया, इसके अलावा यूएस ने भी इसके अगेंस्ट में वोट किया है। इसराइल तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर इसके अगेंस्ट में वोट करेगा। इसके अलावा यहां पर जो माइक्रोनेशिया हो गया, कुछ जो आइलैंड कंट्रीज हैं, फिर इसके साथ साथ टोंगा, यूनाइटेड स्टेट्स, ये कुछ ऐसे देश हैं जिन्होंने इसके अगेंस्ट में वोट किया। लेकिन येलो कलर में जो आप देख रहे हो, यहां पर जो क्रॉस बना हुआ है येलो कलर में, ये बेसिकली एब्सटेन को दिखा रहा है। कौन कौन देशों ने एब्सटेन किया है, जैसे भारत, ये आप देख सकते हो। भारत के अलावा और हम मेजर कंट्रीज की बात करें जिन्होंने एब्सटेन किया है तो ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, जर्मनी है, जापान है, यूक्रेन है और यूके ने भी एब्सटेन किया है। मतलब वर्ल्ड की मेजर पावर्स अगर आप देखोगे तो उन्होंने एब्सटेन किया है, ना तो यस में वोट डाला है और ना तो अगेंस्ट में वोट डाला है। तो क्वेश्चन आपके मन में आ रहा होगा कि इतने सारे कंट्रीज ने एब्सटेन क्यों किया, वो मैं बेसिकली आपको बताऊंगा। लेकिन उसके पहले ये रेजोल्यूशन के अंदर क्या-क्या लिखा गया था, क्या-क्या बोला गया था रेजोल्यूशन के अंदर, वो भी जस्ट आप एक देख सकते हो। मैंने इसका स्क्रीनशॉट डाला है। बेसिकली यहां पर पहले, सबसे पहले तो बोला गया कि ट्रूस होना चाहिए, सीज फायर होना चाहिए, मतलब जिस तरह से वॉर चल रहा है दोनों पार्टीज के बीच में वो यहां पर नहीं होना चाहिए। फिर इसके साथ साथ बोला गया कि जो गुड्स एंड सर्विसेज है वो गाजा पट्टी के अंदर जा सकें, क्योंकि वहां पर जो लोग रह रहे हैं वो एड के वजह से ही वहां पर जिंदा है, मतलब बहुत सारे लोगों को खाना पहुंचाया जाता है, फूड दिया जाता है। इसके अलावा बोला गया कि जो वाटर सर्विसेज वगैरह हैं, बहुत सी ऐसी चीजें हैं सर्वाइवल के लिए अगर वो नहीं पहुंचाई गई इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, तो इसकी वजह से बहुत से लोग और मर जाएंगे गाजा पट्टी में। तो वो सारी चीजें लगातार होनी चाहिए। फिर इसके साथ साथ ये भी बोला गया कि United Nations Relief and Work Agency, बहुत से ऐसे एजेंसीज हैं, इसके अलावा रेड क्रॉस हो गया, Committee of the Red Cross हो गया, कई ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन है जो मदद पहुंचाना चाहते हैं गाजा स्ट्रिप के अंदर, तो उन सबको अलाउ करना चाहिए कि वो वहां पर जा सकें। लेकिन इस रेजोल्यूशन में ध्यान से देखिए एक और चीज बोला गया है, that is rescinding of the order by Israel the occupying power. Basically यहां पर इजराइल को ऑक्यूपाइंग पावर बोला गया है कि मतलब इजराइल ने वो जो लैंड है, वो जो लैंड है आपका, उसको ऑक्यूपाई कर रखा है। और इजराइल ने यहां पर जो ऑर्डर दिया था गाजा पट्टी के नॉर्थ से सभी लोग साउथ की तरफ चले जाएं, तो इस ऑर्डर को विड्रॉ कर लेना चाहिए, ये रेजोल्यूशन के अंदर बोला गया है। फिर इसके साथ साथ यहां पर यह भी बोला गया रेजोल्यूशन में कि it called for the immediate and unconditional release of civilians who are being illegally held captive, मतलब जिन भी लोगों को एक तरह से कैप्टिव बनाकर रखा गया उनको रिलीज करना चाहिए। लेकिन ध्यान रखिएगा यहां पर कहीं पर भी आपको इस पूरे रेजोल्यूशन में हमास और जो हॉस्टेजेस हैं वो शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया, और इसीलिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी। जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है रेजोल्यूशन के अंदर अगर आप देखोगे जो जॉर्डन ने ड्राफ्ट किया था उसमें यूएस ने काफी ज्यादा चिंता जताई है। यूएस ने कहा है कि it is omission of evil. अगर आप देखोगे US ambassador to the UN जो कि लिंडा थॉमस हैं, उन्होंने यहां पर अनाउंसमेंट किया और कहा कि as you will notice two key words are missing in the resolution. सबसे पहला वर्ड है हमास, मतलब कि ये जो पूरा वॉर है एक तरह से सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को हमास की वजह से स्टार्ट हुआ। हमास ने जिस तरह से अटैक किया इसराइल के ऊपर, इसकी वजह से अटैक किया। तो यूएस का यह कहना था कि इस पूरे रेजोल्यूशन में हमें हमास को मेंशन करना चाहिए और हमास को कंडेम करना चाहिए, लेकिन इस पूरे रेजोल्यूशन में कहीं पर भी हमास शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया है। फिर दूसरा यहां पर लिंडा थॉमस ने कहा कि इस रेजोल्यूशन में हॉस्टेज शब्द का भी इस्तेमाल नहीं किया गया, मतलब जिस तरह से सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को हमास ने अटैक किया, वो इजराइल के अंदर गए और बहुत सारे कंट्रीज के लोगों को बंदी बनाकर, हॉस्टेज बनाकर इस समय गाजा पट्टी के अंदर रखे हुए हैं। बहुत चुनिंदा लोगों को ही उन्होंने छोड़ा है बेसिकली अगर आप देखोगे तो। तो यहां पर बेसिकली जो यूएस है उन्होंने ये स्टैंड लिया कि हम इस रेजोल्यूशन को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, इसके अगेंस्ट में वोट करेंगे, क्योंकि यहां पर जो दो शब्द हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट थे और इसके इसके लिए यहां पर हम चाहते थे कि इनका प्रयोग हो। और इसीलिए यहां पर आप देख सकते हो यूएस ने कहा है कि no member state should allow that to happen, you should not let it stand. ठीक है, तो ये यूएस का स्टैंड रहा है। और मैंने आपको बताया कि इस रेजोल्यूशन में प्रॉब्लम क्या है, वो जो दो शब्द है ना, हमास को कंडेम नहीं किया गया और होस्टेज शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया। तो इसी की वजह से जब ये रेजोल्यूशन अडॉप्ट हो रहा था, जब इन 120 देशों ने ये रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया, उसके जस्ट पहले कनाडा ने इस रेजोल्यूशन में अमेंडमेंट यहां पर प्रेजेंट किया कि हमें इस रेजोल्यूशन के अंदर अमेंडमेंट चाहिए। और अमेंडमेंट क्या है? अमेंडमेंट बेसिकली यही था, कनाडा ये चाहता था या फिर बाकी के और देश, भारत जैसे हो गया, कई देश ये चाहते थे कि इस रेजोल्यूशन के अंदर यहां पर हमास को कंडेम किया जाए, unequivocally and reject and condemn the terrorist attack by Hamas. तो बहुत से ऐसे देश थे जो चाहते थे कि हमास को टेररिस्ट बोला जाए और इसको कंडेम किया जाए, जिस तरह से हमास ने अटैक किया सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को, जिसकी वजह से इजराइल के बहुत से लोग मारे गए थे, तो ये यहां पर होना चाहिए। अब क्वेश्चन आपके मन में आएगा कि इस अमेंडमेंट का क्या हुआ। जैसे आप पार्लियामेंट में भी देखते होगे ना, भारत के अंदर भी पार्लियामेंट में भी कई सारे बिल लाए जाते हैं, तो अपोजिशन पार्टी क्या करती है कि उसको लेकर अमेंडमेंट सुझाती है, लेकिन जाहिर सी बात है सरकार के पास नंबर है तो वो अमेंडमेंट नहीं हो पाता है पास। तो यहां पर भी वही हुआ। यहां पर क्या हुआ कि यह अमेंडमेंट लाया गया और कहा गया कि हमें हमास को कंडेम करना चाहिए, लेकिन आप देख सकते हो 55 मेंबर्स ने यहां पर इसके अगेंस्ट में वोट किया, 23 मेंबर्स ने इसके इसमें एब्सटेन किया, ना तो यस ना नो, और 87 मेंबर्स ने इसके फेवर में वोट किया। अब आप में से कई लोग कहेंगे कि 87 तो ज्यादा नंबर है, तो यहां पर होना चाहिए। मैं आपको बता दूं, अमेंडमेंट पास होने के लिए टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए होती है, लेकिन यहां पर टू थर्ड मेजॉरिटी नहीं हो पाया, जिसकी वजह से ये जो रेजोल्यूशन पास होना, मतलब ये जो अमेंडमेंट लाया गया था वो अमेंडमेंट पास नहीं हो पाया। And let me tell you कि India ने इस अमेंडमेंट के फेवर में वोट किया था। भारत चाहता था कि ये अमेंडमेंट लाया जाए और हमास को भी कंडेम किया जाए। तो I hope कि अब आपको एक अच्छे से चीजें समझ में आ गई होंगी कि कल एक्चुअली यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में हुआ क्या है। और जाने से पहले मैं आपको यह भी बता दूं कि भारत का क्या एक्सप्लेनेशन आया, भारत ने अपनी तरफ से क्या कहा है कि भारत ने एब्सटेन किया है इसमें वोटिंग में, रेजोल्यूशन में, ना तो यस में वोट किया ना तो नो में वोट किया। तो भारत ने बेसिकली सिंपल यही कहा है कि जो भी कुछ इस समय गाजा के अंदर हो रहा है वो बहुत ज्यादा कंसर्निंग है, स्पेशली फॉर द सिविलियंस, जिसमें बच्चे हैं, महिलाएं हैं, उनकी जान, जान का खतरा है, उनके उनके लाइफ का खतरा है काफी ज्यादा। एंड इसी की वजह से भारत काफी ज्यादा डीपली कंसर्न्ड है जो भी इस समय इजराइल के अंदर हो रहा है, गाजा पट्टी में हो रहा है। लेकिन मैं आपको यहां पर एक और चीज बता दूं कि भारत ने भी हमास का जो नाम है वो अपने स्पीच में नहीं लिया। मतलब भारत ने जो एक्सप्लेनेशन दिया है कि हमने एब्सटेन क्यों किया, वहां पर भारत ने भी कहीं पर भी हमास का नाम नहीं लिया है। तो आपको क्या लगता है, क्या भारत को भी हमास का नाम लेना चाहिए? क्या भारत को और ज्यादा एग्रेसिव होना चाहिए अपने स्टेटमेंट में? ये एक सबसे बड़ा प्रश्न है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है इस वीडियो के माध्यम से। और आप मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपका क्या सोचना है इसको लेकर। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम यूनाइटेड नेशंस की बात कर रहे हैं, तो क्या आप बता सकते हो यूनाइटेड नेशंस की जो बायोडायवर्सिटी है उन्होंने लोगों से अर्ज किया है कि आप फ्लोरा एंड फौना ये शब्द के बजाय किसी और शब्द का इस्तेमाल करिए। वो कौन सा शब्द है वो आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ ये तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, यूपीएससी की अगर आप तैयारी करो, कोई भी बैच लेना चाहते हैं, just use the code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।